कहते हैं कि समाज में एक नौजवान जब पैदा होता है, उसी वक्त से वो टैक्स पेयर बन जाता है। वो जैसे ही सांस लेना शुरू करता है, वो टैक्स के बोझ के तले दबना शुरू हो जाता है। एक बच्चा जन्म के साथ ही देश और समाज उसे अपने प्राइमरी ज़रूरतों पर टैक्स अदा करने का आदी बनाना शुरू कर देते हैं। दवा से लेकर खाने पीने तक एक एक चीज़ों पर उसके माँ बाप टैक्स देते हैं। फिर भी स्कूल से लेकर कॉलेज के सफ़र तक कई तरह के टैक्स देते हुए उसकी ज़िंदगी का एक लंबा सफ़र खर्च हो जाता है। भारत के ज़्यादातर नौजवानों का यही हाल है। जो माँ बाप पैसे से मजबूत होते हैं, वे अपने बच्चों की हाई लेवल की परवरिश के साथ साथ ही उसे कमर्शियल एजुकेशन से जोड़ देते हैं। इसके साथ ही उसकी भलाई चाहने वाले थोड़ा भी अप्रोच लगा दें तो उसे शुरुआती तौर पर कम सैलरी पर नौकरी मिल जाती है। फिर धीरे धीरे उसके एक्सपीरियंस के आधार पर उसकी सैलरी में इजाफा होता चला जाता है। लेकिन यह कुछ लोगों के साथ ही होता है। एक बड़ी आबादी इन सबसे महरूम रहती है। इस देश में राजनीति झूठ और फरेब भरे वादों पर टिकी है। विचारों के थोपने के जद्दोजहद के बीच बुनियादी सवाल पूरी तरह से गायब हैं। एक बेरोजगार नौजवान रोज हजारों मौत मरता है। कभी समाज उसे मारता है तो कभी परिवार, कभी वो खुद अपने आप को नहीं बख्शता। जिसे वो सबसे ऊपर समझने की हिम्मत करता है, वो भी उसे नहीं छोड़ते। पहली कक्षा से लेकर पीएचडी तक के सफ़र पूरी करने के बाद भले उसके अंदर हज़ार काबिलियत हो, लेकिन उसे नौकरी नहीं मिलेगी, क्योंकि उसके पास इसके बाद भी न तो पैसा है और न ही सही अप्रोच। इससे अगर बच भी गया तो सिस्टम और उसके तौर तरीके बेमौत मरने के लिए और मजबूर कर देते हैं। एक वक्त ऐसा भी आता है कि उसे अपने आत्मसम्मान बचाने की लड़ाई के बीच वो खुद को दुनिया का सबसे इकलौता इंसान महसूस करता है, क्योंकि समाज भी उसे उसकी पर्सनैलिटी से नहीं बल्कि उसके पैसे के आधार पर उसे तवज्जो देने के बारे में सोचता है। इलाहाबाद का नाम भले बदल गया हो, लेकिन सिस्टम के मारे लाखों स्टूडेंट्स इसी सिस्टम से जूझते नजर आते हैं। कटरा, सलोरी, बगाड़ा, एलनगंज, नेतराम, तेलियरगंज का इलाका स्टूडेंट्स के इन्हीं सपनों से पटा हुआ है, जहां एक दस बाई बारह के कमरे में एक स्टूडेंट अपनी जिंदगी को उन सपनों के बीच खपाता हुआ मिलेगा। हर साल कभी तीन नंबर तो कभी दो नंबर के मेरिट इजाफे के खेल, तो कभी आरक्षण के घालमेल, तो कभी कोर्ट कचहरी के चक्कर में फंसी नौकरियों का दर्द वो उन्हीं कमरों में समेटे हुए, साथ ही दिल में एक दर्द भी कि घर पर माँ बाप के खून पसीने की कमाई और सब वक्त खर्च हो जाने के बाद वो कैसे वापस लौटेगा, और जब लौटेगा तो क्या यह समाज उसे एक्सेप्ट कर पाएगा। इसी ऊहापोह में उसकी ज़िंदगी का एक बड़ा हिस्सा बीत जाता है, क्योंकि उसे मालूम है कि उसे तवज्जो उसके एजुकेशन नॉलेज को नहीं बल्कि उसके पोस्ट और कमाए हुए पैसों के आधार पर दी जाएगी। उसकी शादी का पैमाना भी यही बनेगा जब लोग पूछेंगे कि लड़का क्या करता है। उसके कई निजी रिश्तों का खात्मा भी इसी आधार पर हो जाता है कि वो ज़िंदगी में कामयाब नहीं हो पाया। इसके आगे वो डिसरिस्पेक्टफुल ज़िंदगी जीने का आदी हो जाता है। लोग उसकी मेहनत और तजुर्बे की कदर करने के बजाय उसे मुकम्मल पर्सनालिटी का पैमाना उसकी सफलता, उसकी कामयाबी, नाकामी और उसके पैसे के आधार पर तय करने लग जाते हैं।
अब इसके दूसरे पक्ष पर नजर डालिए तो इन सब हालात के लिए एक पॉलिसी मेकर की ज़रूरत होती है, जो आजकल के चलन में शायद है ही नहीं। आजकल के राजनीतिक दौर में इलेक्शन कमीशन की अगर वेबसाइट की खंगाल लीजिए तो ज़्यादातर अवामी नुमाइंदों के आपराधिक रिकॉर्ड आपको सामने मिल जाएंगे। इसके बावजूद उनके पैसे, ताकत, रसूख और मोबिलाइजेशन के चलते जनता ने इन्हें अपना अवामी नुमाइंदा के रूप में चुन लिया है, क्योंकि इन्हें जनता को सपने दिखाने की महारत हासिल है। लेकिन माननीय बनते ही पाँच साल इनके पास न तो समाज और न ही कंसेप्चुअल लेवल पर कोई विजन होता है, बल्कि नाली, सड़क, खड़ंजा, शौचालय से लेकर अन्य सुविधाओं पर सरकार पर डिपेंड बनाने के लिए जनता को विश्वास में लिए रहते हैं। लेकिन सस्ता एजुकेशन, मेडिकल और रोजगार क्रिएट करने की व्यू से इनका कोई मकसद नहीं होता। संसद और विधानसभा में भी देश के नौजवानों से जुड़े मुद्दे या तो नज़रअंदाज कर दिए जाते हैं या फिर राजनीतिक हित को ध्यान में रखते हुए कभी-कभार उठा दिए जाते हैं। राजनीति इतिहास के आईने से प्रेजेंट समय से कंपेयर करके देखेंगे तो आपको मिलेगा कि गरीब जनता एवं युवाओं के बुनियादी मुद्दों के लिए कोई भी जनप्रतिनिधि न तो सड़क पर आंदोलन कर रहा है, न ही संसद में इस पर कोई चर्चा कर रहा है। बस उसकी पूरी निगाह कुर्सी तक टिकी हुई है। अब बात करते हैं उन युवाओं के बारे में जो राजनीतिक साजिशों के शिकार हो रहे हैं। तो आप समझिए, अगर आप वोट देने की ताकत रखते हुए सत्ता बदलने या कायम रखने में बड़ी भूमिका अदा कर सकते हैं तो साफ सुथरे पॉलिटिक्स देने के लिए नेतृत्व भी कर सकते हैं। जब पांचवी फेल संसद में बैठकर सीट पर कब्जा कर सकता है तो आप उस सीट से हटाकर आप इस देश के नौजवानों की आवाज़ बन सकते हैं। युवाओं में वो ताकत है कि वो अपने लिए खुद अपना रास्ता बना सकता है। थोड़ा झुकिए लेकिन इरादे मजबूत रखिए, निराशा के आगे आशा को जिंदा रखिए और अपनी ताकत, अपनी सोच में इनका मुकाबला कीजिए। नेताओं की चाटुकारिता और गुलामी करने वाले लोगों का बाइकॉट कीजिए। पूंजी साधन भले हो लेकिन वो रोटी का हिस्सा नहीं हो सकता। रोटी तो इस देश की मिट्टी से पैदा होती है जो आपकी जिंदगी का आधार है। इसे बचाने के लिए इस देश को चंद लोगों के हाथों में गुलामी से बचाना होगा, इसे रियल तरक्की की ओर ले जाना होगा, तभी आप अपने भविष्य का निर्माण कर पाएंगे और ये जिम्मेदारी आपकी है। लेकिन आप नौजवानों को जात पात धर्म में ज़्यादा मज़ा आता है, इसलिए लगे रहिए और दीजिए मुझे इजाज़त।